Hello everyone, welcome back to my channel CA students and hope you are going good. So my loving students, जो आपने कल वीडियोस में देखा कि कल, अ, आईसीएआई के जो काउंसिल मेंबर हैं, जो कि आपके धीरज खंडेलवाल जी, उन्होंने अपने ट्विटर्स पे एक स्टूडेंट्स का रिप्लाई करते हुए ये बात बोली थी कि CA का जो नवंबर 2020 रिजल्ट्स की एग्जामिनेशंस का जो रिजल्ट्स है वो आपकी for all, all means that is inter, foundations और फाइनल सभी के लिए रिजल्ट्स की जो डेट बताई गई आईसीएआई के काउंसिल मेंबर जो कि धीरज खंडेलवाल जी हैं उन्होंने बताई थी फॉर ऑल के लिए that is the within the first week of the February 2021। तो फरवरी 2021 के फर्स्ट वीक में रिजल्ट्स की आईसीएआई के काउंसिल मेंबर ने ये बात बोली थी। विद सपोर्टिंग दिस, यानी कि मैं उस चीज़ को सपोर्ट करते हुए रीजंस क्या हो सकते हैं उसके, क्यों इतना लेट रीजंस क्या हो सकते हैं कि नवंबर 2020 के रिजल्ट्स को इतना डिले किया जा रहा है, ताकि ये तो चीज़ एक तरह से अनजस्टिस वे में लगती है, लेकिन कुछ स्टूडेंट्स को ये चीज़ समझानी पड़ेगी क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स ये बात बोल रहे थे कि सर हमने तो नवंबर 2020 का रिजल्ट अपना एग्जामिनेशन टाइम पे दिया तो अकॉर्डिंगली हमारा रिजल्ट्स भी टाइम पे दिया आना चाहिए, और अकॉर्डिंगली डिले थोड़ा सा हुआ था नवंबर 2020 के एग्जामिनेशन में, लेकिन रिजल्ट्स इतना लेट क्यों आ रहा है, तो सर प्लीज़ हमें इसको बात पर क्लैरिफिकेशन दीजिए। तो मेरा ये रीजंस अपनी माई जो व्यूज़ हैं रीजंस को लेकर के कि क्यों, क्यों नवंबर 2020 के रिजल्ट्स लेट हो रहा है, so my views are strictly right, my views are strictly personally, तो माई व्यूज़ जो है वो पर्सनली स्ट्रिक्ट बोल रहा हूँ मैं आपके लिए। तो ये रीजंस क्या हो सकता है, इसका एक सबसे बड़ा रीजंस ये हो सकता है, आप ये चीज़ देखिएगा कि जो जनवरी 2021 में एग्जामिनेशन स्टूडेंट्स देने जा रहे हैं, जो जनवरी 2021 में स्टूडेंट्स एग्जामिनेशन देने जा रहे हैं, उनके एग्जामिनेशन 21 से स्टार्ट हो रहे हैं। और आईसीएआई नहीं चाहता, हो सकता है कि ICAI doesn't want and ICAI they are considerable कि अगर वो इस मिड में that is called 15 to twenty of जनवरी या फिर 20 टू ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जनवरी या फिर 25 टू थर्टी ऑफ जनवरी के बीच में अगर रिजल्ट दें तो ये आपकी एग्जामिनेशन साइकिल चलेगी यहाँ पे जो जनवरी के एग्जामिनेशन में हैं स्टूडेंट्स। और कुछ स्टूडेंट्स ने अपने फर्स्ट ग्रुप को दिया होगा आई थिंक नवंबर 2020 में, and they don't want to create any confusions और टू क्रिएट एनी, uh, कोई भी आप ये लीजिए डिमोटिवेशंस उसके माइंड में आए कि वो एग्जामिनेशन से पहले अपने माइंड्स को डिमोटिवेट कर ले। सो आईसीएआई का एक पर्सपेक्टिव हो सकता है ये कि, अ, जो जनवरी के एग्जामिनेशन देने जा रहे हैं स्टूडेंट्स उनको किसी भी तरीके से कोई प्रॉब्लम ना आए एग्जामिनेशन को देने के लिए। लेकिन ये बात डन है कि आपका ये प्रॉब्लम्स भी आईसीएआई देख रहा है कि यस कि जनवरी के एग्जामिनेशन जनवरी में आपके एक तरह से एग्जाम कंडक्ट करा दिए जाएं और अकॉर्डिंगली तभी ये रिजल्ट्स को रिलीज़ करवा दिए जाएंगे। तो ये एक मोस्ट अप्रोप्रिएट रीज़न हो सकता है फॉर ऑल सभी के लिए।
तो मेरा ये मानना था, मैंने आप सबको बताना था, मैंने वीडियोस के थ्रू आपको बता दिया है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर देना, शेयर्स और कमेंट्स ज़रूर बोलना और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि उसको भी पता लग सके कि रिजल्ट्स क्यों इतना लेट हो रहा है, इसके पीछे रीजंस ये हो सकते हैं। So my loving students, if you have not subscribe my channel yet, अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, शेयर कमेंट्स करना मत भूलिएगा। Thank thanks a lot and thanks for watching this video.